तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की Infranews. पहली खबर जो आ रही है वो है हमारे Mumbai Ahmedabad bullet train project से रिलेटेड, जहां पर एक और नया open web girder bridge launch कर दिया गया है और इस प्रोजेक्ट का ये चौथा ओपन वेब गर्डर ब्रिज है। तो बेसिकली स्टील ट्रसेस से जो बनाया जाना ब्रिज होता है जिसको बेसिकली पुश किया जाता है रोड्स वगैरह के ऊपर, ये उस टाइप का एक ब्रिज है। एमजी कॉन्ट्रैक्टर्स प्राइवेट लिमिटेड ने ये काम पूरा किया और यहाँ पर ये ब्रिज की अगर हम लोकेशन की बात करें तो ये नारोली नाम की एक जगह पे आता है जो कि सिलवासा और दादरा नगर हवेली के आसपास की जगह है। 14.6 मीटर ऊंचाई का, 14.3 मीटर विड्थ का ये ब्रिज है जो 1465 मीट्रिक टन की हाइट रखता है और 84 मीटर्स की इसकी लेंथ है। तो यहाँ पर वैसे इस ब्रिज को मैन्युफैक्चर किया गया था त्रिची तमिलनाडु के अंदर, सेक्शंस में इसको लाया गया, लोकेशन पे असेंबल किया गया एक कोने में और फिर धीरे धीरे इसको पुश करते हुए यहाँ पर पोजीशन में प्लेस किया गया। तो यहाँ पर ये कुछ सबस्टेशन के ऊपर से जाता है और बहुत सारे multiple rollers and hydraulic jacks का इस्तेमाल किया गया इस ब्रिज को पुश करने के लिए। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है हमारे डिफेंस रिलेटेड, जब पर इंडिया ने ऑफिशियली कमीशन कर दी है हमारी दूसरी nuclear powered ballistic missile submarine S S S B N I N S Arighaat. तो विशाखापट्टनम के अंदर ये जो है लोगों के सामने पेश की गई। दोस्तों हमारे देश के अंदर जो ये न्यूक्लियर सबमरीन प्रोग्राम है ये one of the most advance है, one of the most secretive है। इनफैक्ट कहा जाता है कि हमारी पहली जो न्यूक्लियर सबमरीन है इसके फोटोज इतने रेयर है और इनफैक्ट इतना ज्यादा छुपा कर इसका प्रोजेक्ट रखा गया था कि अभी भी कई जगह पे डिबेट किया जाता है कि नहीं है, लेकिन ये जो है अभी सबमिशन कमीशन कर दी गई है दूसरी वाली। और ऑब्वियसली न्यूक्लियर प्लस सबमरीन होने की वजह से ये बहुत बड़ा स्ट्रैटेजिक एडवांटेज रखती है। बेसिकली बिना रिफ्यूलिंग के ये दुनिया भर में कहीं पे भी घूम सकती है और ऑब्वियसली बैलिस्टिक मिसाइल्स लॉन्च कर सकती है, तो कैपेबिलिटी काफी बढ़ जाती है और इसकी वजह से हमारे रीजन में पीस मेंटेन करने के लिए जरूरी है। वैसे इनॉग्रेशन के टाइम पे कहा गया कि आत्मनिर्भरता इसमें बहुत बड़े लेवल पे मेंटेन की गई है, यानी इंडिजिनियसली बहुत सामान इसके अंदर लगाया गया है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है पुणे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन से, जहां पर अप्रूवल मिल गया है for compulsory land acquisition of a project. तो दोस्तों बानेर पाषाण लिंक प्रोजेक्ट एक है पुणे के पास में जो कि लैंड एक्विजिशन के चक्कर में 10 साल से कोर्ट में अटका हुआ था और इसके बाद में फाइनली बॉम्बे हाई कोर्ट ने एक डिसीजन दिया था पिछले महीने, जिसके अंतर्गत सात हजार पांच सौ पचासी स्क्वायर मीटर्स ऑफ लैंड जो है पाषाण के पास में अक्वायर करने का डिसीजन दिया गया था। तो ऑब्वियसली जमीन जो है लोग छोड़ते नहीं है जल्दी, तो यहाँ पे जमीन लेने बोली है कोर्ट ने और अभी यहाँ पे फाइनली 48.22 करोड़ रुपीस देते हुए यहाँ पर लैंड अक्वायर फाइनली हो जाएगा और ये एक जो छोटे से टुकड़े के चक्कर में बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बचा हुआ था पुणे के पास में वो कंप्लीट होने वाला है। अगली खबर दोस्तों और ये थाने मेट्रो के डिजाइन कंसल्टेंट से रिलेटेड, जहां पर 5 बिडर्स आए हैं थाने मेट्रो के डिजाइन को बनाने के लिए। यहाँ पर टेक्निकल बिड्स जो है इनको ओपन अप किया गया था और यहाँ पे जो इंटरनल रिंग रोड मेट्रो है इसमें वैसे अभी के डिजाइन के सबसे 22 स्टेशन, 20 एलिवेटेड, 2 अंडरग्राउंड इस तरीके के बताए गए हैं। और यहाँ पे कहा गया डेडलाइन दो का होगा, जहाँ पे 12,200 करोड़ रुपीस खर्च किए जाएंगे। तो अब देखते हैं कौन सी कंपनी जो है यहाँ पर सिलेक्ट की जाती है जो कंसल्टेंट बनेगी इस प्रोजेक्ट के लिए। अगली खबर दोस्तों आ रही हमारे देश के अंदर जनरेट होने वाले वेल्थ से रिलेटेड, जहाँ पर बिलियन अकाउंट हमारे देश में 300 के आगे पहुंच गया है और एक एस्टिमेट लगाया कि पिछले साल देश में तकरीबन हर तीन दिन में एक बिलियनर बना है। तो रिसेंट जो हुरान इंडिया रिच लिस्ट आई थी वहां पे 334 टोटल बिलियनर्स का नंबर हुआ है। इसकी वजह से पिछले तेरह साल में छह गुना बिलियनर्स बढ़े हैं। 1539 अल्ट्रा वेल्दी इंडिविजुअल्स का नाम आया है जो कि पिछले साल से 220 का इंक्रीज है और यहाँ पे 272 न्यू एंट्रेंट्स है। तो देश में ऑब्वियसली अमीर लोग बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, इंडस्ट्री बढ़ रही है, startups का इसके अंदर बड़ा योगदान है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है थाने म्युनिसिपल कमिश्नर से, जहां पर कहा गया कि थाने बोरीवली टनल के लिए कुछ चैलेंजेस हो रहे हैं। तो दोस्तों एमएमआरडीए वैसे थाने बोरीवली टनल बना रही है, लेकिन यहाँ पर कहा गया कि थाने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है वहां पे कुछ दिक्कतें आ रही है अर्थ मूविंग व्हीकल से रिलेटेड और अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर से रिलेटेड। दोस्तों यहाँ पर अभी आप जानते हो कि बहुत ज्यादा जो है मिट्टी निकलेगी तो ट्रक्स, डंपर्स, बुलडोजर्स वगैरह जो है बड़े लेवल पे बाहर आएंगे थाने बोरीवली टनल प्रोजेक्ट के दौरान। तो यहाँ पर ऑब्वियसली कहीं ना कहीं पे डंप किया जाना पड़ेगा इस सामान को और इसके लिए परमिशन की जरूरत पड़ी। इसको लेकर थोड़ा भेदभाव चल रहा है। करंटली कहा गया कि भिवंडी के आसपास में डंपिंग की जाएगी और इसके लिए कोऑर्डिनेशन भी किया जा रहा है, स्मूथ सेलिंग प्रोसेस होगा ऐसा बोला जा रहा है, लेकिन कुछ छोटे चैलेंजेस इस प्रोजेक्ट के सामने अब ऑलरेडी आ गए हैं। अगली खबर दोस्तों आ रही है Bengaluru Suburban Railway Project से रिलेटेड, जहां पर इस प्रोजेक्ट के लिए ये देखा गया था कि जो रेल कोच है उसको एक्वायर करने के लिए दिक्कत आ रही थी। इन्होंने टेंडर्स तो सामने निकाले थे कि उनको इतने इतने कोच चाहिए, लेकिन कोई भी कंपनी सामने नहीं आई क्योंकि टेंडर्स बहुत ज्यादा कम कीमत के थे। इसके बाद में शायद भारतीय रेलवे से कोचेस लेने के हिसाब से इन्होंने सोचा था, वहां पे भी कुछ इशू आए। उसके बाद में डिसाइड किया कि पैसे नहीं तो लीजिंग कर लेते हैं। फिर उसके बाद में फाइनल डिसाइड किया गया है कि चार हजार दो सौ सत्तर करोड़ रुपए इक्विटी फंड करके बिडिंग की जाएगी और यहाँ पर वो Spain based C F, Indian majors, P S U, B H E L, B M L वगैरह से जो है इनके अंदर एक बिडिंग निकालकर एयर कंडीशन कोचेस अक्वायर कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है देखते हैं कौन कौन सी कंपनीज एक्चुअल अब सामने आती है। प्रोजेक्ट के अंदर थोड़ा बहुत हिचकिचाहट दिख रही है, लेकिन 306 कोच यहाँ पर अक्वायर करने का डिसीजन लिया गया है Bengaluru Suburban Railway Project के लिए। अगली खबर दोस्तों ये साउथ इंडिया की फर्स्ट इंटरस्टेट मेट्रो लाइन से रिलेटेड, जो कि होगी बेंगलुरु के बोम्मसंद्रा से लेकर तमिलनाडु के होसुर तक बनने वाली लाइन, जो 23 किलोमीटर लंबी होगी 12 स्टेशन के साथ। इसकी फिजिबिलिटी स्टडीज जो है वो अभी एडवांस स्टेजेस में पहुंच गई है और ये देश की पहली लाइन होगी जो स्टेट बॉर्डर्स क्रॉस करती है। यूनियन टेरिटरी स्टेट होता है दिल्ली में, लेकिन यहाँ पे स्टेट टू स्टेट यहाँ पे क्रॉसिंग होने वाली है बॉर्डर की, जहां पर ये दो बहुत ही ज्यादा मेजर इंडस्ट्रियल पार्क्स को जोड़ेगा। होसुर बस टर्मिनस से शुरू होकर SIPCOT international park, Attibele, Attibele industrial area, Narayana hospital, ये सब जगहों को कनेक्ट करेगा। अगली खबर दोस्तों ये टाटा से, जिन्होंने रीलॉन्च कर दिया है चेन्नई मेट्रो फेज टू का अपना T B M S ninety eight towards Kellys twenty seven अगस्त को। तो दोस्तों यहाँ पर ये ऑलरेडी लॉन्च किया था टीबीएम, कुछ इश्यूज के चलते यहाँ पर इसको रिलॉन्च करना पड़ा और 45 किलोमीटर लंबा ये जो लाइन है इसके अंतर्गत एक टनल बनाने का काम ये करेंगे। तो ये वैसे छोटे डिस्टेंस का ड्राइव होगा 280 मीटर का, देखते हैं कब तक ये कंप्लीट होता है। अगली खबर दोस्तों जा रही है वो अशोक बिल्डकॉन से रिलेटेड, जो कि लोएस्ट बिडर निकल कर आया है एमएमआरडीए के पास में for a construction of elevated road from Kalyan Murbad road to Badlapur road and Pune link road. तो यहाँ पे 478 करोड़ रुपीस का जो है बिड प्राइस लगा गया, 36 महीनों का कंप्लीशन टाइमलाइन दिया गया है और यहाँ पर बिल्ड ऑपरेट ट्रांसफर मॉडल पर दोस्तों इसको बनाने के लिए कंपनी देने वाली है।
आज के एसपीटी सवाल के बारे में बात करें तो रॉबर्ट नेचर पूछते हैं what happened to Flying Rani, please shed a thorough light on topic. तो देखो यार, जिनको नहीं पता, फ्लाइंग रानी एक बेसिकली ऐसी ट्रेन थी जो वेस्टर्न रेलवेज में चलती थी और ये एक non AC double decker train थी। आज वलसाद एक्सप्रेस के नाम से अकेली non AC double decker train चलती है, लेकिन पहले फ्लाइंग रानी के नाम से भी होती थी और बहुत फेमस ट्रेन थी, लोग काफी चाहते थे, डेली अप डाउन करने वाले लोग जो है मुंबई साइड में वो यूज करते थे। अब दोस्तों इशू यहाँ पर बेसिकली आया था कि कुछ ट्रेन को रिप्लेस भी किया गया था विद एलएचबी कोचेस, लेकिन लोगों ने जो यहाँ पर विरोध दिखाया ऐसे ट्रेन के आने के बाद में, उसके बाद में फिर से वलसाद को तो कोचेस दे दिए गए, लेकिन फ्लाइंग रानी के साथ में इशू ये है कि नए कोचेस की जरूरत है। अभी यहाँ पर आईसीएफ के डिजाइन स्टैंडर्ड्स पे एक non air condition double decker train बस एक ट्रेन रूट के लिए बनाना बिल्कुल भी किसी फैक्ट्री के लिए या गवर्नमेंट अथॉरिटी के लिए फाइनेंशियली और इकोनॉमिकली और एफिशिएंसी वाइज फिजिबल नहीं है। पहली बात तो हम आईसीएफ ट्रेन अभी बना ही नहीं रहे, हम सब एलएचबी बना रहे हैं। एलएचबी के अंदर डबल डेकर बना रहे हैं तो वो एयर कंडीशन बना रहे हैं। यहाँ पे जो पैसेंजर है वो टिकट खरीदने नहीं वाले एसी की। तो जो ये ट्रेन है ना, इनको अभी एलएचबी में ही कन्वर्ट करना पड़ेगा। हाँ, एक लेगेसी लॉस्ट होगी, लेकिन एक प्रैक्टिकल सोल्यूशन टुवर्ड्स फ्यूचर जो है वो नॉर्मल ट्रेन ही होगी। वलसाद के पास में भी अब जितना टाइम बचा है, जब तक उसकी कोच जो है वो सेफली चलाई जा सकती है तब तक वो डबल डेकर चलेगी। अगर तब तक लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं डबल डेकर एसी का टिकट निकालना तो शायद चेंज होंगे। लेकिन अगर आपने कभी वलसाद से ट्रैवल किया है तो आप जानते होंगे कि मुंबई सेंट्रल से लेके बोईसर डहाणू तक के इलाकों तक इन ट्रेन के अंदर जो है इतनी भीड़ होती है जैसे किसी लोकल ट्रेन में होती है। तो वहां पर वो कॉन्सेप्ट जो है ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाएगा। तो ये एक लेगेसी ट्रेन ही बन जाएगी जहां पर double decker non AC train आपको देखने मिलेगी। उम्मीद करता हूँ आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपके पास कोई सवाल है आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हो। न्यूज़ अगर है सबमिट करने के लिए तो उसके लिए भी आपको लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। बाकी लाइक करें, शेयर करें और मिलेंगे अगले वीडियो में।